हेलो बडीज, अगर आपने NEET 2023 का एग्जाम दिया था और किसी भी वजह से अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपको गवर्नमेंट एमबीबीएस कॉलेज की सीट नहीं मिल पाएगी, आपका स्कोर कम है, क्योंकि स्कोर तो उसी दिन पता चल जाता है कि रिजल्ट आपका क्या होने वाला है। आप NEET 2024 के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो उसके लिए हम एक नए बैच की शुरुआत कर रहे हैं थर्टीएथ ऑफ मई से। ये जो बैच है ये वो बच्चे ज्वाइन कर सकते हैं जो ट्वेल्थ पास आउट हो चुके हैं या जिन्होंने नीट की तैयारी लास्ट ईयर की थी, यानी जिनको आप ड्रॉपर के नाम से जानते हैं। तो ड्रॉपर बच्चे और जो ट्वेल्थ पास आउट बच्चे हैं वो इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। आप देखिए नीट का जो एग्जाम हुआ था सेवेंथ ऑफ मई को हुआ था, करीब करीब 20-22 दिन का टाइम निकल चुका है। और इन 20-22 दिन के दौरान क्या आपने पढ़ाई की? अगर आप रिजल्ट का वेट कर रहे हैं तो रिजल्ट 15 जून से पहले नहीं आएगा, तो इस दौरान आपका काफी सारा टाइम वेस्ट हो रहा है। और अगर आप डॉक्टर बनना चाहते हैं बेटा, NEET 2024 के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हैं, तो आप स्टार्ट कर दीजिए अपनी पढ़ाई। आप वेट मत करिए रिजल्ट का, क्योंकि आपको अपना स्कोर पता है और आपके स्कोर पे आपको यह भी पता है कि गवर्नमेंट एमबीबीएस कॉलेज की सीट मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी। क्या कमियां रह गई उनको हमें रिजॉल्व करना है, क्या गलतियां हुई NEET 2023 में उन्हें हमें समझना है और उन गलतियों से हमें सीखना है। गलती ये हुई होगी कि आप टॉपिक के साथ में एक सिंक्रोनाइज्ड मैनर में पढ़ाई नहीं कर पाए, यानी जो क्लास में आपको पढ़ाएगा उसको तुरंत आपने कवर नहीं किया। ज्यादातर बच्चों की समस्या यही होती है कि सिलेबस बढ़ता चला जाता है और वो अपना सिलेबस कंप्लीट नहीं कर पाते हैं। सिलेबस कब कंप्लीट होगा? जब रोज का रोज आप रिवाइज करोगे। आज जो क्लास में आपको पढ़ाया गया अगर उसी दिन आप उसको रिवाइज नहीं करोगे, अगर आप सोचोगे कि इसको हम बाद में कर लेंगे, फिर कभी नहीं हो पाएगा। बैकलॉग इतना ज्यादा हो जाएगा कि आप उसको कभी कवर नहीं कर पाएंगे। तो NEET 2024 में जब शुरुआत आप करिए तो इस चीज को ध्यान में रखिए कि जितना आपको पढ़ाया जाए डेली बेसिस पर क्लासरूम में, वो सारा टॉपिक आप कवर करिए। दूसरी बात, क्वेश्चन प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। हमेशा मैं आपको बताता हूं कि 20 30 50 का एक रूल फॉलो करिए। रोज 20 क्वेश्चन फिजिक्स के, 30 क्वेश्चन केमिस्ट्री के और 50 क्वेश्चन बायो के करिए ही करिए। आप सोचिए कि आपके नीट के एग्जाम में, NEET 2024 का जो एग्जाम है उसमें 11 महीने का टाइम है, और इस 11 महीने के ड्यूरेशन में अगर आप देखें, मतलब आप मान के चलिए कि आपके पास 330 दिन का टाइम है, और अगर रोज 100 क्वेश्चन आप करते हैं तो 33,000 सवाल आपके हो जाएंगे बेटा, 33,000 सवाल। और इतने क्वेश्चन की प्रैक्टिस अगर आप कर लोगे ना तो इससे बाहर यार कुछ नहीं आएगा। लेकिन आप साल भर में कितने सवाल लगाते हैं? कोई बच्चा ऐसा है जो 2000 सवाल, कोई 4000 सवाल, कोई 5000 सवाल लगाता है। लेकिन अगर डेली बेसिस पर केवल 20 क्वेश्चन फिजिक्स, 30 क्वेश्चन केमिस्ट्री और 50 क्वेश्चन बायो के लगाएंगे तो आप आसानी से सेलेक्ट हो जाएंगे।
तीसरा होता है कॉन्टिन्यूटी, रेगुलरिटी को मेंटेन रखना। बहुत बच्चे रेगुलर नहीं रहते हैं, शुरुआत में एक महीने उनकी रिदम बहुत बढ़िया रहती है, रोज कोचिंग जाएंगे, पढ़ाई करेंगे, रूम पे आके रेगुलरिटी मेंटेन करेंगे, लेकिन एक महीने के बाद उनकी रिदम जो होती है ना वो बिगड़ने लगती है, फिर वो क्लास मिस करने लगते हैं, क्लास में जो पढ़ाएगा उसको मेंटेन नहीं कर पाते हैं, और ऑनलाइन में ये ज्यादा दिक्कत होती है। तो अगर आप क्लासेस कर रहे हैं बेटा तो ऑफलाइन क्लासेस आप करिए, ऑफलाइन का ही बैच है, NEET 2024 के लिए थर्टीएथ ऑफ मई से स्टार्ट हो रहा है। तो ऑफलाइन में रेगुलरिटी को मेंटेन करना थोड़ा सा आसान रहता है क्योंकि आपको कोचिंग जाना है, टीचर से इंटरेक्शन होगा, जबकि ऑनलाइन में उस तरह का जो इंटरेक्शन है वो नहीं हो पाता है जैसा कि ऑफलाइन में पॉसिबल होता है। तो कोशिश आप ये करिए कि ऑफलाइन क्लासेस आप करिए, रेगुलरिटी को मेंटेन करिए, क्वेश्चन की प्रैक्टिस करिए, और टीचर से इंटरेक्ट करेंगे तो आप मोटिवेटेड रहेंगे। जैसे आप मुझसे रोज मिलोगे क्लास के बाद में तो कुछ मैं आपसे पूछूंगा, कुछ मुझसे आप पूछोगे, तो हम थोड़ा सा इंटरेक्ट करेंगे तो आप भी थोड़ा सा जाके अपने अंदर एनर्जी फील करोगे रूम पे और आपकी पढ़ाई में मन आपका लगेगा। तो एक दिक्कत और होती बच्चों की, मॉक टेस्ट ना देना या जो क्लास टेस्ट कराए जाते हैं उनको ना देना। बहुत सारे बच्चे घबराते रहते हैं क्या टेस्ट देंगे, नंबर कम आएगा, लोग क्या सोचेंगे। यार ये मत सोचो, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि हम ये सोचते हैं कि लोग क्या सोचेंगे, लेकिन आजकल किसी के पास इतना टाइम नहीं है कि वो किसी के बारे में सोचे। सब अपने लिए ही परेशान है कि यार मेरी अपनी खुद की पढ़ाई हो, हम दूसरे का क्या देखें नंबर। तो टेस्ट से घबराइए मत, आपका जितना भी नंबर आ रहा है शुरुआत तो करिए बेटा आप। सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही कि शुरुआत ना कर पाना, तो शुरुआत करते हैं, ठीक है। इस बैच में क्या-क्या खास बातें आपको मिलेंगी वो मैं आपको बताता हूं। देखिए, पहली तो खास बात यह है कि अनअकैडमी के ऑफलाइन सेंटर में आपको यह पता रहता है कि कौन से टीचर आपको पढ़ाएंगे। थर्टीएथ ऑफ मई को ओरिएंटेशन क्लास होगी, सारे टीचर आपके सामने होंगे जो आपको पढ़ाएंगे। बाकी किसी भी इंस्टीट्यूट में, किसी भी इंस्टीट्यूट में, कोई भी इंस्टीट्यूट हो, वहां पर ऑफलाइन में आपको नहीं बताया जाएगा कि कौन सा टीचर आपको पढ़ाने वाला है। लेकिन यहां पर ऑफलाइन में हर एक टीचर के बारे में आपको पता होगा कि बायो कौन पढ़ाएगा, केमिस्ट्री कौन पढ़ाएगा और फिजिक्स कौन पढ़ाएगा। ज्यादातर जो हमारे टीचर्स हैं वो या तो डॉक्टर हैं या फिर इंजीनियर हैं, आईआईटीएन, एमबीबीएस, ये सब आपको पढ़ाने वाले हैं, जिन्होंने कभी ना कभी एग्जाम को दिया है, बीट किया है, वो आपको भी करके वही दिखाएंगे। आप भी वही काम कर सकते हो। मैंने एमबीबीएस किया है, मैंने एग्जाम क्रैक किया है, तो मैं जब आपको पढ़ाऊंगा तो आपके अंदर भी ये फीलिंग आएगी ना कि इस बंदे ने किया है, ये मैं भी कर सकता हूं। और मेरे अंदर भी कॉन्फिडेंस रहता है कि यार मैंने किया तो इस, मैं इससे भी करवा सकता हूं।
तो यहाँ पर सबसे बड़ी बात तो यही कि आप ऑफलाइन में आपको टीचर के बारे में पता है कि कौन सा टीचर आपको पढ़ाने वाला है। इसके अलावा एनसीईआरटी बेस्ड स्टडी मटेरियल, जो मॉड्यूल यहाँ पर आपको मिलेंगे कंप्लीटली एनसीईआरटी बेस्ड होंगे। मॉड्यूल के अंदर क्वेश्चन की प्रैक्टिस के लिए आपको क्वेश्चन प्रोवाइड किए जाएँगे। रिकॉर्डिंग ऑफ ऑफलाइन क्लासेस, मान लीजिए कभी ऐसा हो जाए कि आप क्लास नहीं अटेंड कर पाए किसी भी वजह से, तबीयत खराब हो गई या कुछ भी हो गया, बारिश हो गई, आप नहीं आ पाए, तो आपकी क्लासेस कभी मिस नहीं होंगी। ऑफलाइन क्लासेस की हर एक क्लास रिकॉर्ड रहेगी और ये प्लस पे आपको मिल जाएगी। और मान लीजिए क्लास नहीं भी मिस होती है लेकिन आप किसी टॉपिक को रिवाइज करना चाहते हैं तो ऑफलाइन रिकॉर्डिंग आपके पास है, इसको आप जब चाहें देख सकते हैं, रिवीजन कर सकते हैं। तो रिवीजन के लिए बहुत बढ़िया तरीका है। तो ऑफलाइन के साथ ऑनलाइन फ्री में आपको मिल रहा है, मतलब ऑनलाइन जो क्लासेस हैं जो प्लस सब्सक्रिप्शन वही चालीस हजार का है और वो आपको फ्री में कॉम्प्लीमेंट्री आपको मिलेगा ऑफलाइन के साथ में। रेगुलर टेस्ट जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है अपने आप को एसेस करने का, अपने आप को जज करने का कि हाँ मेरी पढ़ाई किस तरीके से चल रही है। अगर आपको पता लगना तो टेस्ट तो देना ही पड़ेगा। और साथ ही साथ five days classes in a week, एक हफ्ते में आपकी पाँच क्लासेस होंगी, संडे को आपका टेस्ट होगा, यानी एक दिन आपको अपने लिए रिवीजन करने के लिए मिलेगा यहाँ पर। तो ये इंपॉर्टेंट फीचर्स आपको मिलने वाले हैं ऑफलाइन क्लासेस में। थर्टीएथ ऑफ मे को बैच स्टार्ट हो रहा है, ज्यादा वेट मत करिए, अपनी पढ़ाई स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि जितना ज्यादा डिले करेंगे आपका जो कॉम्पिटिटर है ना वो आपसे आगे निकलता जाएगा। सोचिए जो बच्चा एक महीने पहले से पढ़ाई स्टार्ट कर चुका है, उसने बायो के चार चैप्टर कवर कर लिए, केमिस्ट्री के तीन चार चैप्टर कवर कर लिए, फिजिक्स के एक दो चैप्टर कवर कर लिए, तो दस चैप्टर तो आपसे आगे हो गया और अभी आपने स्टार्ट नहीं किया है। आप अभी एक महीने और लगा दोगे तब तक आपका जो कॉम्पिटिटर है दस पंद्रह बीस चैप्टर आगे निकल जाएगा। तो इसलिए ये कंपटीशन है बेटा, ये हाई स्कूल या ट्वेल्थ का बोर्ड नहीं कि हमें पास करना है, नहीं, ये कंपटीशन है। यहां पर हमें दूसरे से कॉम्पीट करना है, उससे बेहतर बनना है, उससे आगे हमें निकलना है। तो ये सबसे बढ़िया अपॉर्चुनिटी। और NEET 2024 में पहली बार अगर हम देखें तो पिछले चार साल में पहली बार नीट के एग्जाम के लिए प्रॉपर आपको करीब एक साल का टाइम मिल रहा है। मई अभी चल रहा है और मई में ही एग्जाम होगा आपका NEET 2024 में। पिछली बार आप देखिए सेवनटीन्थ ऑफ जुलाई को एग्जाम हुआ था, बच्चों ने जुलाई अगस्त में पढ़ाई स्टार्ट की और मई में एग्जाम हो गया। कितने महीने का टाइम मिला? आठ महीने नौ महीने का टाइम मिला। जबकि यहां पर पूरे पूरे अगर अभी भी आप शुरू करेंगे ग्यारह महीने का टाइम कम से कम आपको मिल जाएगा। और सिलेक्शन के लिए सिलेक्शन के लिए इतना टाइम सफिशिएंट होता है अगर आप अपने रेगुलरिटी और कंटिन्यूटी को मेंटेन रखेंगे, अगर आप जैसा हम बताएँगे वैसा करते जाएँगे। और ऑफलाइन में बेटा ये जरूर करिए कि अपने टीचर से पूछते रहिए कि सर पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, कैसे पढ़ें, क्या करें क्या ना करें, ये चीजें जाननी बहुत ज्यादा जरूरी है। तो थर्टीएथ ऑफ मे को मिलते हैं और आपके सिलेक्शन को इंश्योर करते हैं। जय हिंद।